नमस्कार आप देखने दे सोसल राइज मेरिया आये बढ़तें खबरों की तरफ उत्तर बदेश के हरदोई से यूपी पुलीस की अमानवीय चेहरे की तस्वीर सामने आई है जिसका एक वीडियो इन दिनों सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें एक महिला के साथ दो महिला पुलीस कर्मियों को बेहत दर्दनाक और अमानवीय वहवार करते देखा जा सकता है वीडियो के वाइरल होते ही यूपी पुलीस की छवी धुमिल हो रही है हैरानी की बाद तो यह है कि यह वीडियो एस्पी ओफिस के बाहर का बताया जा रहा है जिसमें दो महिला पुलीस कर्मी एक महिला को हाथ पकड़ कर घसिते हुए ठाने लेकर जाती नजर आ रही है फिलहार वीडियो के वाइरल होने के बाद यूपी पुलीस ने इस पर संग्यान लिया है वही एस्पी ने विभागियर जाज के आदेस दे दिया है बताया जा रहा है कि महिला ने एस्पी ओफिस पहुच कर बवाल मचाने की कोसिस कर रही थी जिस कारण महिला पुलिस कर्मी उसे इस तरह ले जाती नजर आई जानकारी के अनुसा हरदोई के पिहानी थाना छेतर की रहने वाली एक महिला का अपने पती से लंबे समय से विभाद चल रहा था जिसके सिकायट लेकर वह एस्पी ओफिस पहुची थी इस दौरान वो एस्पी से मिलकर अपनी सिकायट बताने के बावजूद एस्पी ओफिस की दिवार पर चड़ कर बवाल मचाने लगी जिसके बाद जानकारी होने पर महिला ठाने से पहुची महिला पुलिस कर्मियों ने उसे दिवार से उतार कर घसीट कर ले जाने लगी फिलहाल इस तरह से महिला को ले जाते देख आसपास मौजूद कई लोगों ने इसका वीडियो बना लिया जो अब सोसल मेडिया पर तेजी से वारल हो रहा है जिसके वारल होते ही ने कुछी समय पहले पुलिस क्लब की दिवार पर चड़कर पेड़ पर अपनी धोती से फंदा बना कर जान देने की भी कोशिस की थी अब एक वीडियो क्राप्ट हुआ है जिसमें एक विक्शिप्त महिला है जो दिवार पर चड़ रही थी तो उनको इसी तरह उतारा उसके बाद फिर एक प्यारडी की महला कंस्टेविल है और एक हमारी पुलिस की महला कंस्टेविल है तो टांग पकड़कर उठा कर ले जाते हुए दिखाई पड़ रही है फिर उसके बाद घसिटना चुरू कर देती है यह बहुत ही अमानवी है और इस पर मैं संग्या ले आएन ले यहाल्व है यह सुच की महल्ड है झाल आगे सकता है घसा फिर सी काल शीश की तल कर भे कょर पीमोया है पहली यह है है टुमों की तोशे पूरू कर आए वागिल